So, welcome to the day 8 part 1 Well, Deepak Shah here, आज मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि prospecting में offline and online कैसे start कर सकते हैं prospecting पहलना जो मारा topic है, उसमें हम बात करने वाले ये approach आप offline में चाहिए, ये तरे तरे online में ये ये approach आपको कामाएगी ये आपको सीखना बहुत ज़रूरी है, ये आपको understand रिकाना बहुत ज़रूरी है That one is the opener The first barrier, हमारे सामने सबसे बढ़ा barrier क्या आता है कि हम how to start conversation हम दरते हैं कि conversation किसी से भी कहते हैं start करें See, अगर किसी से आप conversation करोगी तो ही आपको business बढ़ेगा conversation नहीं करोगी, बिजनस नहीं बढ़ने वाद So, आप business के अंदर हो, आपको न चाहते हो कस्टमर से बात करनी पढ़ेगी, कस्टमर चाहे कैसा भी हो आप जिसने ज़्यादा लोगों से communicate करोगी उतने बहतरी आप उसे जाओगी आप उतने ज़्यादा लोगों से बात कर पाऊगी आप understand कर पाऊगी कैसे इस business में आगे काम किया रहता है See opener, जो पहला barrier आपने अल्रडी बताया है कि हम opener कैसे मारे हम कैसे start करें अपना communication उसको हम बात करें वाले हम opener आप मार सकते हो Hello Hi आपने जैसे किया तो आप पहला चीज़ fact fact some information निस आपने कुछ fact fact some information का मतलब आप suppose एक student है आप उसे बोल सकते हो कि ज़्यादा तो लोग बहुत महनत करते हैं बहुत पढ़ाई करते हैं बट graduation खतम होते होते हैं उनकी नौगली नहीं लग पाती बोलेगा बिलकुल सभी बात है fact पहला fact दूसरा जब fact रहा but कुछ लोगों ने but someone मैंने बोता है but some but कुछ लोगों ने एक ऐसा राष्ता निकाल ले रहा है कि वो पढ़ाई के सांसात एक्ट्रा इंकम कर पाते हैं बोलेगा कैसे? how? बोलेगा how कैसे? तो आप उसे बता सकते हो some information कैसे देनी है यह सारे points आपको मैं बताने वाला हूँ step by step कैसे? आप उने वो how तो आप उसे क्या बता? give me your number जब मैं आने वाले वीडियो में आपको बताना रहा है कि two minute कैसे presentation और वो बता है how तो आपको क्या कैसे कैसे चीजे उसे बतानी है कि two minute की presentation में क्या points आप उसे बोलने वाले है कि उसामने वाला बंद आपके सब करवड़ को जाएगा आपके meetings आपके seminar में आ रहेगेगे आप उसे invitation दे रहे हो आप phone पे भी आप उसे chatting पे भी ऐसे बोल सकते हो पेसा कमाने बहुत मुस्किर है बट कुछ लोगों ने पढ़ाई के साथ साथ ये जॉब के साथ साथ extra income करने का opportunity ढूड़ लिया है आप किसे सेज़ चीज बोल सकते हो कोई जॉब अगर बंदा करते हैं आपको सेज़ चीज बोल सकते हो कि यार एक महीने में पूस्ती ही खतम हो जाती है जो दूतरा आप बोलने वाले है कुछ लोगों ने एक ऐसा रास्ता निकाल लिया है कि वो पाट टाइम में भी extra income कर पाते है जिनसे उनका salary बच जाते है और वो इधर से ही पुड़ा खर्जा अपना manage कर लगते है वो देगा how? कैसे तो आप उसे आप उसे का number ले सकते हो उसे number दे सकते हो आप उसे अपने meeting पे बुला सकते हो सीब बहुत सिंपल है आप बात करना चालो तो करो there are two types of people in this world दो तरह के लोग इस दुनिया में होते है आप ऐसे भी बहुत सकते हो यार hello hi आपने जैसी किया तो आप उसे बुल सकते हो there are two types of people in the world दो तरह के लोग ने इस दुनिया में एक वो जो लाइफ में बहुत बड़ा करने की सोचते हैं बट वो कर नहीं पाते हैं बट एक लोग वो जो लोग अपना step by step काम करते रहते हैं वो जो सही guidance मिल जाता है तो बुलेगा मतलब कैसे आप उसे बता सकते हो कि हमारे एक सर है हमारे एक सर है जो आपको सही guidance दे सकते हैं जो लाइफ में बहुत बड़ा हासो की तर सकते हो आप उस चीज बता सकते हो और उसे next step पे ले आ सकते हो उससे नमब ले सकते या च्छेंज कर सकते हूँ The next one is ज्यादा तर लोग ज्यादा तर लोग बहुत ज्यादा महनत करते हैं आप ऐसे ज्यादा तर लोग अपना एक मेडियो का लाइट दीजे पाते हैं उनके ड्रीम्स बहुत बड़े-बड़े होते हैं बट वो अपने ड्रीम्स को पुरा नहीं कर पाते हैं क्यूंकि वो सही चीज को accept नहीं करते हैं उन्हें सही guidance नहीं मिलता है लेकिन मैं ऐसे एक इंसान को जानता हूँ जो बहुत ही अच्छे से आपको guidance दे सकता है और आपके life को change कर सकते हो लेगा कौन कैसे वो आपसे questions पूछ रहा है कि हाँ यह कैसे हो सकता है हाँ यह कैसे हो सकता है आप उसे बताओ ना we in network marketing industry we are the problem solver हम लोग direct selling के अंदर लोग की problem को solve करते हैं इसलिए हम पैसा कमाते हैं हम products नहीं हम लोग की problem को solve करते हैं तो पैसा कमाते है there is an old saying एक पुराने कहावत है आप उसे बहुत सकते हो एक पुराने कहावत है नौकरी से कोई अमीन नहीं बन सकता हो सब्च बात है कोई भी अपने सपने नहीं पुरा कर सकता पुराने कहावत है कि कोई भी अपने सपने नहीं पुरा कर सकता नौकरी से वो बोलेगा का सही बात है बिलकुल सही बात है लेकिन कुछ लोगों ने जॉब के साथ साथ यह ऐसा part time income चालों किया हुआ है जहां से वो अपने life और जरीयस life को जी सकते हैं वो देख कैसे आप उसे बता सकते हो कैसे आप नंबर उनसे लो तो साइक लोगिकली वह आपसे पूछ रहा है भई ऐसा value create करो ना ऐसे words बोलो कि सामने वाला बंदा आपसे पूछे कि भई कैसे आपके साथ business में कर सकता हूं आप उसे ऐसे words बोलो यह सारे words को आप memorize करो आप उसे fact fact some information दो the next topic हम लोग बात करने वाले हैं next topic के अंदर part 2 हमारा चलेगा कि कैसे हम third party के through और accept कर सकते हैं unlimited list में कैसे काम कर सकते हैं who or they know list पे हम काम करने वाले हैं so thank you so much that's all